लेखक डेल कार्नेगी द्वारा लिखित चिंता कैसे रोकें और जीना शुरू करें बुक हमें जीने की कला सिखाती है। यह बुक हमें व्यावहारिक तरीके से अपनी चिंताओं को छोड़ने और अधिक सकारात्मकता के साथ अपने कार्यों को करने पर जोर देती है। यह बुक हमें चिंता के कारणों से लेकर उनके प्रभावों, आदतों, मानसिकताओं और परेशानियों के बारे में भी बताती है। साथ ही हमें चिंता से निपटने के कई तरीके भी देती है। वर्तमान क्षण में जीना। लेखक हमें अतीत की बातों पर पछताने और भविष्य के बारे में चिंता न करने पर जोर देते हैं, क्योंकि अतीत को कोई नहीं बदल सकता और न ही भविष्य को। इसलिए हमारे पास केवल आज का समय और पल है, जिसे हम अपने अनुसार बना और बिगाड़ सकते हैं। जो हमारे बस में नहीं है, उस पर पछताने और चिंता करने से, जो हमारे बस में है, उसे भी नष्ट कर लेते हैं। मानव स्वभाव के बारे में सबसे दुखद चीजों में से एक यह है कि हम सभी आज को जीना छोड़ देते हैं। हम सभी आज अपनी खिड़कियों के बाहर खिल रहे गुलाबों का आनंद लेने के बजाय आसमान में खिला किसी जादुई गुलाब के सपने देखते रहते हैं। लेखक चिताओं से निपटने के लिए अनेक व्यावहारिक तकनीकी प्रदान करते हैं, जिसमें मेडिटेशन करना, गहराई से सांस लेना, प्रकृति को निहारना आदि शामिल है, जो हमें व्यर्थ की चिताओं से दूर रखती है और हमारे मन को खुशी और संतुष्टि प्रदान करती है, जिससे हम वर्तमान पर अधिक ध्यान केंद्रित कर सकते हैं। उदाहरण के लिए, अगर हमें कोई प्रेजेंटेशन एक हफ्ते बाद देनी है तो मैं इसे नहीं दे सकता या मैं कैसे प्रेजेंटेशन दूंगा, यह सोचने के बजाय हम उसकी तैयारी कर सकते हैं। अगर हमने कोई प्रेजेंटेशन दे दी है पर वह खराब हो गई तो हम आने वाली प्रेजेंटेशन को बेहतर करने की तैयारी में लग सकते हैं, न कि पुराने प्रेजेंटेशन पर पछताते रहें। चिंता को मैनेज करना। लेखक हमें बताते हैं कि चिंता हमारे मानव स्वभाव का एक स्वाभाविक हिस्सा है, जो हमें बताती है कि कुछ काम करना है या कुछ काम गलत हुआ है। लेकिन इस पर अधिक जोर देने से हम अपने कार्यों के प्रति ज्यादा नकारात्मक भावनाएं पैदा कर सकते हैं। इसीलिए चिंता को मैनेज करना जरूरी हो जाता है। निष्क्रियता संदेह और भय को जन्म देती है। कार्य आत्मविश्वास और साहस को जन्म देता है। यदि हम डर पर सफलता पाना चाहते हैं तो घर बैठकर इसके बारे में न सोचें, बाहर निकलिए और व्यस्त हो जाइए। लेखक चिंता को मैनेज करने के कई तरीके बताते हैं, जिसमें से दो तरीके हमने अपने सामने रखे हैं, जो कि इस प्रकार है। समस्या समाधान की विचारधारा को अपनाना। इसमें हम किसी कार्य के प्रति उसकी समस्या और समाधान पर अधिक जोर देते हैं, न कि पूरे दिन उसके बारे में सोचते रहते हैं। मानसिक घरेलू सफाई का अभ्यास करना, जिसमें चिंता और चिंताओं के कारण लिखने और उन्हें व्यवस्थित करने पर जोर देते हैं।
जिससे हम अपनी चिंताओं के बारे में बेहतर तरीके से जान सके और वह तरीका ढूंढ सके जिससे उन्हें कम किया जा सकता है। उदाहरण के लिए, अगर कोई व्यक्ति अपने पैसे को लेकर चिंतित है तो उसे अपने पैसे का बजट बनाना और उसे मैनेज करना सीखना होगा, जिससे उसकी पैसे की चिंता कम हो जाएगी। सकारात्मक मानसिकता विकसित करना। लेखक का मानना है कि हम जिस तरह से सोचते हैं और दुनिया को समझते हैं, उसका हमारी मानसिकता और भावनात्मक विकास में बहुत प्रभाव पड़ता है। इसीलिए सकारात्मक दृष्टिकोण अपनाने से हम चिंताओं पर काबू पाना और अपने जीवन को बेहतर बनाना सीख सकते हैं। लेखक सकारात्मक मानसिकता विकसित करने के सात सिद्धांत बताते हैं, जो इस प्रकार है। अपने दिमाग को रचनात्मक विचारों से भरे, खुद को सकारात्मक प्रभाव के घेरे में रखें, अपने आशीर्वाद गिने। कृतज्ञता चिंता और नकारात्मकता के लिए एक शक्तिशाली हथियार है। सर्वश्रेष्ठ की उम्मीद करें। सर्वश्रेष्ठ की उम्मीद करके हम चुनौतियों का सामना करने का आत्मविश्वास पाते हैं। सफलता की कल्पना करें। दूसरों के लिए दयालुता और उदारता का अभ्यास करें। छोटी छोटी बातों पर समय और ऊर्जा बर्बाद ना करें। एक सकारात्मक दृष्टिकोण न केवल मानसिक और भावनात्मक कल्याण को बढ़ाता है, बल्कि विकास और पूर्ति के लिए नए अवसर और संभावनाएं के द्वार भी खोल देता है। उदाहरण के लिए, हमें अपनी असफलताओं पर ध्यान केंद्रित करने के बजाय अपनी ताकतों और पिछली सफलताओं पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए, जिससे हमें हम कर सकते हैं की भावना प्राप्त हो और हम सफलता की ओर आगे बढ़ते रहें। आलोचना के डर पर काबू पाना। आलोचना का डर कई व्यक्तियों के लिए चिंता और बेचैनी का एक सामान्य स्रोत है, क्योंकि सामने वाला भी नहीं जानता कि जो बात वह कह रहा है उसे हम आलोचना के रूप में देखेंगे या एक अवसर के रूप में। लेखक आलोचना के डर पर काबू पाने के लिए चार रणनीतियां बताते हैं, जो इस प्रकार है। आत्मविश्वास और लचीलापन पैदा करना। हम सभी जानते हैं कि हमारे अंदर कुछ कमजोरियां और कुछ ताकतें होती है। लेखक हमें अपनी कमजोरियों पर काम करने और अपनी ताकतों के बारे में और अधिक जानने पर जोर देते हैं। विकास की मानसिकता अपनाना। लेखक इस बात पर जोर देते हैं कि हम आलोचना को हमले की जगह सीखने के अवसर के रूप में भी देख सकते हैं, क्योंकि ऐसे बहुत कम लोग मिलते हैं जो आपके अंदर कमियां दिखाने का साहस रखते हैं। आलोचनाओं पर ध्यान न देना। हर आलोचना पर ध्यान देना जरूरी नहीं होता, इसीलिए हमें इन्हें इग्नोर करना भी आना चाहिए, जिससे जब हमारी कोई आलोचना करता है तो हम उस पर क्रोधित ना हो और अपने काम पर ध्यान देते हैं।
आलोचना के कारण पर ध्यान दें। आलोचना का कारण हमें बेहतर बनने में मदद करता है, लेकिन कभी-कभी सामने वाले व्यक्ति का व्यक्तित्व ही आलोचक होता है, जिसके कारण वह हमारी आलोचना कर रहा होता है। उदाहरण के लिए, यदि हम कोई रचनात्मक काम करते हैं और उसमें गलतियां निकलती है, तब कोई दूसरा हमारी आलोचना करता है, तब हमें उस व्यक्ति पर हमला करने के बजाय उस आलोचना से सीख सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं। उत्पादकता और खुशहाली को बढ़ाना। चिंता और पछतावे पर अधिक ध्यान देने से हम अपनी उत्पादकता और खुशहाली को नष्ट कर देते हैं, क्योंकि हमारे पास उनके लिए सोचने का वक्त ही नहीं होता है। लेखक अपने नजरिए को बदलने पर अधिक जोर देते हैं। याद रखें, आज वह कल है जिसकी हमें कल चिंता थी। उत्पादकता और खुशहाली बढ़ाने के लेखक ने तीन सिद्धांत बताए हैं, जो इस प्रकार है। अपने समय को मैनेज करना। लेखक इस बात पर जोर देते हैं कि अपने कामों को व्यवस्थित करके उन्हें एक एक कर समय देते रहें ताकि वह पूरे हो सके, जिससे हमारी सफलता की उम्मीदें बढ़ जाती है और हमें अधिक चिंता और पछताने की आवश्यकता भी नहीं होती है। खुद के प्रति सचेत रहना। लेखक हमें शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य को बढ़ावा देने वाली गतिविधियों को प्राथमिकता देने पर जोर देते हैं, जिसमें नियमित व्यायाम करना, पर्याप्त नींद लेना और ध्यान या गहरी सांस लेना जैसी क्रियाएं शामिल है। सकारात्मक आदतें और दिनचर्या विकसित करना। लेखक अपनी उत्पादकता बढ़ाने के लिए दैनिक दिनचर्या और आदतों का सहारा लेने पर जोर देते हैं, जिससे हम स्वस्थ आदतें और दिनचर्या बनाकर जीवन के सभी क्षेत्रों में आगे बढ़ सकते हैं। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको यह वीडियो बहुत पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और ऐसे ही इंटरेस्टिंग और नॉलेज से भरे वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं जल्द ही आपके लिए एक नया वीडियो लेकर आऊंगा, तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।